Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम Nifty 50 और बैंक Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में Nifty 50 और बैंक Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप Nifty 50 या बैंक Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सके। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर, डेरिवेटिव्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है, या कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। इसी के साथ में टेक्निकल पैटर्न्स को किस तरह से डेरिवेटिव्स के साथ में मिक्स करके ट्रेड करें, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीज़ों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, उसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे सिल्वर, गोल्ड एंड प्लेटिनम ये तीन मेंबरशिप हम ऑफर करते हैं। इनके सब गोल्ड आपको Nifty और बैंक Nifty के जो डेली के फ्यूचर्स के लेबल होते हैं हम आपके साथ में वो शेयर करते हैं। और अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप के लिए जाते हैं तो आपसे लाइव मार्केट के अंदर में जो मैं ट्रेड इनिशिएट करता हूं उस ट्रेड के बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर करता हूं। सो दोस्तों, शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो जो है Nifty 50, बैंक Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में। सो दोस्तों, शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में। 21.52 पे काम करते हुए नजर आ रहा है, 0.54 पॉइंट्स यानी 2.45% की गिरावट देखने को वहां पे मिली हुई है। गिरावट देखने को मिली मतलब मार्केट में पैनिक कम हुआ है और पैनिक कम हुआ है तो Nifty के अंदर में आपको बढ़त देखने को मिलेगी। कितना पॉइंट? 82.10 पॉइंट्स की बढ़त है। और जो हमने 11,700 के नीचे की क्लोजिंग दी थी, सक्सेसफुली हम 11,750 के ऊपर की क्लोजिंग दे पाए हैं। दिन भर में बहुत कुछ हुआ, हम 11,700 भी तोड़े, 11,800 के पास में जाने की कोशिश हुई है। इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, डिटेल में बात करेंगे। पहले देख लेते हैं हमने फ्राइडे के दिन में कौन सा ट्रेड लिया था।
सो, दोस्तों फ्राइडे के दिन में कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं किया था मैंने। नहीं करने के पीछे रीजन, Nifty के अंदर में फिफ्टींथ अक्टूबर यानी थर्सडे के दिन ही एक लॉन्ग पोजीशन मैंने क्रिएट की थी और मेरे प्लैटिनम मेंबर्स के साथ में मैंने वो शेयर किया था। आपको मैसेज मिला होगा अगर आप प्लैटिनम मेंबर्स में हैं, अगर नहीं हैं तो आप eight two nine one eight zero two nine two six पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहां से आप हेल्प का एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं, उनसे मदद ले सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं Nifty 50 bank Nifty वीकली के हिसाब से या मंडे के दिन में किस हिसाब से काम करते हुए नजर आ सकता है, एक्सपेक्टेशन क्या सेट की गई है। दोस्तों Nifty 50 एक चैनल के अंदर काम कर रहा है। ये चैनल ऑलरेडी हम दो दिन से डिस्कस कर रहे हैं। जो थर्सडे का ओपनिंग था, थर्सडे का ओपनिंग चैनल के ऊपर था और अक्रॉस द चैनल जाके नीचे की तरफ उसने क्लोज दिया हुआ है। तो क्या चैनल का वैल्यू कम हुआ है यहाँ पे या चैनल को अब नहीं मानना चाहिए? ऐसी बात नहीं है, ट्रेंड लाइन अभी भी अपनी जगह पे टिकी हुई है। एंड हमने जो फ्राइडे का काम किया है, फ्राइडे के दिन में एक अच्छी चीज ये हुई है कि सपोर्ट नीचे से कंटिन्यू मिलता रहा है। सो अगर आप इसे देखेंगे तो आपको क्लियर कट दिखेगा कि नीचे से कंटिन्यू सपोर्ट मिलता रहा है, ऊपर की तरफ से आपको 11,800 के आसपास में रेजिस्टेंस देखने को मिला है। टू बी स्पेसिफिक 11,780 के आसपास में ऑलरेडी हमने इसे एक मार्क करके रखा हुआ है 781 एज अ रेजिस्टेंस पॉइंट। वहां पे हमें रेजिस्टेंस मिला है, फर्स्ट कैंडल ही, सेकेंड कैंडल, फिर ये देखिए आपको 1245, then 145, सॉरी 115, ऐसे बहुत सारे कैंडल्स जो उसे तोड़ने की कोशिश कर पा रहे थे, नहीं कर पा रहे, लेकिन Nifty में नीचे की तरफ से सपोर्ट कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रहा है, एक ट्रायंगल बनता हुआ दिख रहा है। बढ़िया बात है, ब्रेकआउट हो सकता है। दूसरा चीज, आप वापस से उसी चैनल के अंदर में आ गए, अगर उसी चैनल के अंदर में आप कंटिन्यू काम कर लेते हैं एक घंटे तक, उस चैनल पे सपोर्ट लेके अगर आप काम कर लेते हैं, 11,780 को तोड़ के ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करते हैं, तो आपके लिए अगला जो रेजिस्टेंस होगा वो इंपॉर्टेंट चैनल वाला जो रेजिस्टेंस होगा वो 100 पॉइंट ऊपर प्लेस किया गया है। तो 100 पॉइंट की रैली आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं मंडे ट्यूसडे के अंदर में 11,900 के आसपास में जाते हुए नजर आ सकता है। कंडीशन सिर्फ यही है कि कोई गलत न्यूज़ ना आए, इंडिया चाइना के जो बॉर्डर पे प्रॉब्लम्स चल रहे हैं उसको लेके कोई न्यूज़ आते हुए ना दिखे। अगर न्यूज़ को ना पॉजिटिव ना निगेटिव न्यूज़ आता है तो उस टाइम पे एक ब्रेकआउट देखा जा सकता है, 11,900 के आसपास में Nifty जाते हुए नजर आ सकता है। आरएसआई देखिए तो आरएसआई के अंदर में सेम स्टोरी, आरएसआई ऊपर की तरफ जाते हुए यानी स्ट्रेंथ देखने को मिला था हमें आरएसआई, तो न्यूट्रल है आरएसआई, आरएसआई में कुछ ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है, डाइवर्जेंस नहीं है। I mean to say daily candle देख लेते हैं। डेली कैंडल थर्सडे के फॉल के बाद में फ्राइडे को इनसाइड कैंडल बनता हुआ नजर आया Nifty के ऊपर में। नीचे की तरफ सपोर्ट 11,662, 11,670 के आसपास में है।
जहां पे हमने उसे टच किया और वहां से हमने बाउंस बैक करने की कोशिश की। ऊपर का रेंज 11,800 के आसपास जाने की कोशिश हुई, तो 11,667 से लेके 11,789 के बीच में ही हमने पूरा काम किया है। 100 पॉइंट प्लस है, 120 पॉइंट्स का मूवमेंट देखने को मिला है Nifty के अंदर में। क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए? एक्सपेक्टेशन हो सकता है कि मार्केट ऊपर की तरफ जाते हुए नजर आए आपको। 11,820 आपके लिए पहला रेजिस्टेंस, देन 11,859, 11,903, ये तीनों रेजिस्टेंस कंटिन्यू आपके सामने नजर आएंगे। बाय ऑन डिप्स का मार्केट है, अगर किसी भी तरीके से, मैं again I am saying buying on dips का मार्केट है। Why I am saying so? ये जो फॉल हुआ है, ये फॉल कुछ टेक्निकली नहीं हुआ था, ये फॉल न्यूज बेस्ड भी नहीं हुआ था। इनफैक्ट सिंस एक्सपायरी थी इसके लिए फॉल देखने को मिला था। एंड इस दिन जिन्होंने शॉर्ट बनाया या जिन्होंने जो सेल करके गए, जो बेच के गए, वो स्मार्ट मनी नहीं थे, वो ट्रेडर्स थे। तो वो इंट्राडे एक पैटर्न आपको देखने को मिला, इंट्राडे कैंडल देखने को मिला। फिलहाल ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस है 11,900 and the ultimate resistance is around 11,200, यानी 11,200 अगर तोड़ते हैं तो बहुत बढ़िया रैली देखने को मिलेगी, बट यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। बाय ऑन डिप्स नीचे की तरफ मिलता है, बाय करके चलिए, अच्छा मार्केट है, खराब मार्केट फिलहाल नहीं चालू है दोस्त। Option Chain रिफर कर लेते हैं। Option Chain पे देखिए हमने क्लोजिंग कहाँ दिया है, इलेवन थाउजेंड सिक्स, माफ करें, 11,762 पे हमने क्लोजिंग दी है। लगभग लगभग 100 पॉइंट्स का गेन, 86 पॉइंट्स का गेन देखने को मिला है। अगर Option Chain में देखें राइटिंग कहाँ पे हो रही है, Option Chain में राइटिंग आपको पुट साइड में देखने को मिल रही है। अच्छा, बढ़िया राइटिंग देखने को मिल रही है आपको पुट साइड में। 10,842 का एडिशन है और उसकी वजह से 11,700 आपका हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बन गया है, 23,322। पहले कौन सा था? पहले आपका 11,600 हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट था, वहां पे भी एडिशन हुआ है, लेकिन सबसे ज्यादा एक्टिविटी आपको 11,700। ये शिफ्ट इन रेंज दिखा रहा है कौन सी तरफ, जब 83 पॉइंट्स 86 पॉइंट्स Nifty ऊपर जाता है और शिफ्ट इन रेंज होता है Option Chain के अंदर में, तो ये Nifty के लिए पॉजिटिव माना जाना चाहिए। Nifty के लिए ये पॉजिटिव मूवमेंट है, मतलब 11,700 एक आपको बुलिश साइन दे रहा है जो कि क्वाड्रेंट 3 से नजर आ रहा है हमें। सेकंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट आपको देखने को मिलेगा 11,500 पे and third highest open interest आपको देखने को मिलेगा 11,600 पे। ये तीनों जगह पे, यानी लगभग लगभग आप पुट में यहां तक बात कर ले तो राइटिंग ही हुई है पुट के अंदर में, और पुट के अंदर में कॉन्फिडेंट राइटिंग होते हुए नजर आ रही है। कॉल्स की बात करें, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहां पे प्लेस किया गया है? कॉल्स में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट आपको 12,000 के ऊपर में देखने को मिलेगा, जो कि 40,498 का है। नाइन्टी इलेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड जो चार्ट के ऊपर में हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया कि यहाँ पे रेजिस्टेंस है, 31,947 का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है and then the third highest open interest 11,800 पे देखने को मिल रहा है, 24,578 का।
चांसेस क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल देख लीजिए आपका 12,320 50 का ओपन इंटरेस्ट अभी भी बना हुआ है, लॉन्ग्स बन रहे हैं वहां पे अभी भी बना हुआ है, राइटर्स हैं, कुछ राइटिंग हुई है लेकिन लॉन्ग ज़्यादा बने हुए हैं, राइटर्स अपनी पोजीशन खाली करते हुए नजर आए हैं यहाँ पे। सो, करना क्या चाहिए फिलहाल, रेंज क्या समझ में आ रहा है उसके बारे में पहले बात कर लेते हैं। दोस्तों रेंज के बारे में बात करें तो रेंज ऊपर की तरफ फिलहाल के टाइम पे 11,900 से लेके नीचे की तरफ 11,700, ये एक छोटी रेंज के अंदर में Nifty काम करते हुए नजर आएगा। थोड़ी बड़ी बड़ी रेंज के अंदर में जाना है आपको तो नीचे की तरफ ज़्यादा जाने के चांसेस नहीं है, लेकिन ठीक है फिर भी 11,600 से लेके 11,000 माफ करें 12,000 के रेंज के लिए आप काम कर सकते हैं Nifty के अंदर में, और ये रेंज आप इस महीने के लिए भी रख सकते हैं। सो, इस महीने में 12,000 के ऊपर जाएंगे या नहीं जाएंगे ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, क्योंकि 40,498 का ओपन इंटरेस्ट है इस, इस वीक के अंदर में, महीने के अंदर में भी हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट आपको 12,000 पे ही देखने को मिल रहा है। सो व्यू पॉजिटिव है Nifty के ऊपर में। एफआईआई ने जो डेटा क्रिएट किया है वो भी पॉजिटिव ही है। सो उसके हिसाब से लग रहा है कि हम 11,900, 11,950 के लेवल में एक बार इस एक्सपायरी के अंदर में जरूर जाने चाहिए। ये बात हो गई Nifty के बारे में। बैंक Nifty के व्यू अभी थोड़ी देर में बाद में फिर से अपडेट हो जाएगा आपके ऊपर, आप बैंक Nifty के लिए दूसरा वीडियो रिफर कर सकते हैं। Thank you very much for watching this video. Hope आपको वीडियो पसंद आया रहेगा। अगर वीडियो में किसी भी तरह का आपको फीडबैक प्रोवाइड करना है या सजेशन देना है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। आपने कोई पोजीशन ओपन रखी हुई है तो उस पोजीशंस के बारे में भी आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। कल के लाइव सेशन के अंदर में हमने 5 स्टॉक्स के बारे में बात किया जो ये स्टॉक इस वीक के अंदर में अच्छा काम कर सकता है, आप उस वीडियो को भी रिफर कर सकते हैं। So guys thank you very much for watching this video. Hope video पसंद आया रहेगा। Thank you very much for subscribing the channel. Thank you very much for being as a platinum member also. Hope ये वीक आपके लिए जोरदार हो और ये एक्सपायरी के अंदर में आप खूब सारा पैसा कमाएं। Bye bye.